यात्रा करना मुझे तो बहुत पसंद है, इतना कि मैं हमेशा एक सफ़र के बाद अगले सफ़र पर जाने के बारे में सोचने लगता हूँ। बहुत लोग मुझे पूछते हैं कि घूमने से क्या होता है, इतने पैसे क्यों बर्बाद करते हो। पहले तो उन लोगों को पता होना चाहिए कि घूमना बिल्कुल भी महँगा नहीं है। अब घूमना क्यों चाहिए, उसकी कई वजह हैं। यात्राएँ कई समस्याओं का हल बनकर आती हैं। वो आपको फिर से ज़िंदगी की चुनौती से लड़ने के लिए तैयार कर देती हैं। ट्रैवलिंग आपको थोड़ी देर के लिए चेंज नहीं करती, ये आपको मेंटली और शारीरिक तौर पर भी तैयार कर देती हैं। इसलिए घूमते रहना चाहिए और बेहतर होते रहना चाहिए। अगर आपको घूमने के फ़ायदे ही जानने हैं तो चलिए मैं आपको बता ही देते हैं कि घूमने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। अगर आप अपने तनाव को कम करना चाहते हैं और खुश रहना चाहते हैं तो घूमना शुरू कर दीजिए। घूमते वक्त आप सिर्फ़ गाड़ी में नहीं रहते, खूब चलना पड़ता है। कभी कभी पहाड़ों के दुर्गम रास्तों पर तो कभी कभी जंगलों कभी कभी जंगलों में ये दौड़ना फिरना हमें फिट रखता है। और तो और स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। अनजान लोगों से भी यूँ ही भटकना बहुत अच्छा इलाज है। यात्राएँ, चिंताएँ, तनाव जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए सबसे बढ़िया इलाज है। आप हमेशा यात्रा कीजिए, जब समय मिले आप अपने फैमिली को लेके ज़रूर यात्रा पे निकलें। जय श्री राधे कृष्ण मित्रों।